बिग बॉस 13 में जीत के लिए रश्मी देसाई के घरवालों ने करवाया हवन जैसे जैसे बिग बॉस 13 के फिनाले की ताइक नजदी का रही है इस बात को लेकर चर्चा तेज हो गई है कि इस बार का विनर आखिर कौन होगा इस बार के प्रतिभागियों में रश्मी देसाई का नाम भी सामिल है रश्मी देसाई के फॉलवर्स भी तगड़े हैं इसके अलावा रश्मी के घरवाले भी उनकी जीत के लिए भगवान से मननत मांग रहे हैं हाली में रश्मी की टीम ने उनकी जीत की कामना करते हुए पूजा रखी इस दोरान उनके घरवाले भी पूजा में सामिल हुए बता दे कि पूजा पेनेकल सेलेब्रिटी मैनेजमेंट आफिस में की गई जो रश्मी का क्लाइंट है रश्मी के करीबी दोस्त और कमपनी के ओनर संतोस गुपता ने सुन्दर कांट का पाठ आयोजिन किया पूजा में रश्मी के मुहबोले भाई गौरक देसाई भी मौजूद थी इसके अलावा पूजा में उनकी भावी रूपल देसाई भी आई थी बता दे कि रूपल देसाई शो के फैमली विक तास्क में अपने बच्चे स्वास्तिक और भावया के साथ बिग बॉस में पहुंची थी रूपल देसाई रश्मी के असली भाईव में बुंदेल देसाई की पतनी है शोशल मेडिया पर कुछ तस्वीरे वाईरल हैं जिसमें रश्मी देसाई की फोटोस के सामने हवन किया जा रहा है बता दे कि शो के अंतिम चरन की ओर बढ़ रहा है सो में ऐसा देखा जा रहा है कि कंटेस्टन अपनी और से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वे ज्यादा से ज्यादा वोट अपने नाम कर सके रश्मी देसाई के गेम को स्ट्रॉंग बनाने के लिए उनकी बेस्ट रंड देवोलीना भटत चार्जी आई है वे रश्मी की दावेदारी मजबूत करने के लिए उनकी मदद कर रही है अब ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि आखिर बिग बॉस 13 का वीनर कौन बनता है रश्मी के अलावा सधार्थ सूकला और असीम रियाज भी बिग बॉस 13 के मजबूत प्रतिभागी माने जा रहे है